ये उन दिनों की बात है बच्चे खुश तो मौ भी खुश देखना ममी, आपको नैना बहुत पसंद आएगी ये तो नैना से मिलने के बाद ही पता चलेगा कि वो मेरे हीरो बेटे के मुकाबले में 19 है या 21 21? 21 तो चोड़ो ममी, वो मेरे मुकाबले में 100 है समीर अपनी ममी से मेरी तारीफ में कर करके उन्हें खुश कर देना चाहता था ताकि उसकी ममी को ये ना लगे कि मैं कम सुंदर हूँ हाँ, जा करियो तुम लोग? वाँ, मैरी करूँ तुमारे तो फ्लाइट थी न? इतनी जल्दी कैसे? हाँ, दिल्ली चाह के आने में कितना टाइम लगता है सिब साप, जूम चोड़े, छोटे-छोटे ओके, ऐसे अजो, ओके अर्जुन, पीटा ये दरवाजी पे लगा दे? जी, लगाता हूँ अरे वाँ, ने सारे दिये बना दिये? अरे वाँ, बहुत संदर अगोली है थांक यू पापा अर्जुन कैसे हो? अच्छा बेला? जी बेला मिठाई, अद्वांतर हाँ, फ्रीज में रख देती हूँ आरे, बहुत फूब शांकुले दिया तियार कर रही हो? जी, चाचा जी बहुत अच्छे बेला, अर्जुन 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 वेशे लाता है अभी हाथ रटेक आ जाता है तू एच्छे किसमत हमारी का क्या बोला? कुछ नहीं एक चाटा दोलगा मार रहा लोगी अथा में असकाएगी दुआजी, जंगुली कैसे बनी है? तुदे बनाई है? बहुत अच्छी है ने-नी, नैणा पृती ने बनाई है थीक ही बनाई है भाबजी अंदर आईये न अ.. चाय बनाई है क्या? अनीच, अभी नई अभ भिर क्या आउँ मैं? मैं क्या कह रहे थी? चाय नहीं बनी है लेकिन मैंने पकोड़े बनाय। प्रिति के पापा ना लड्डू भी लेकर आये हैं तो खाते जाएए अब तुम इतनी कसम दे के बोलोगी तो मैं कैसे मना करूँगी बेला पकोड़ों के संग में चाय बहुत अच्छी फिर तू तो तैयारे अपनी सास से मिलने के लिए बहुत अइंजिन हो रही है याद स्मेज महीं नहीं हारा कि मैं बोलूंगी क्या उनसे कहना क्या है सर पे पल्दू डाल के पाउँ चुके गाना गा दियो सास साल जीओ हमारी सासु जी हो गया ? तू ना पे कार में बहुत जाधा टेंशन ले रही है मेरी जगा ना खड़ी हो के देख तब पतर चलेगा क्या होल होता है तेरी जगा नहीं पागल मैं समिल कि मम्नी की जगा खड़ी होँगी क्या ? क्या पक्वाज प्रीती तुम कर क्या रही है तु रुख बेट क्या कर रही है कर नहीं रहिए ärre नहीं कराने वाली हूं तुच से प्राक्टिस अब तु ये समझ कि मैं सी की मम्मी और तु क्रेट तू तू नहीं थे नहीं हैं तू मुझसे बाद शरू करे नहीं नहीं, मैं शुरू करती हूँ तो तुम नहीं नहीं हो? जी तब से साथ हो तुम हो समित? जी जी चार साल हो गए बहुत प्यार करती हो मेरे बेटे से जी इतना कि पूरी दुनिया में कोई किसी से नहीं कर सकता होबीस क्या है तुमारी? जी मुझे पढ़ना लिखना बहुत पसंद है क्या हो? मैंने ना, बीमारी नहीं पूछी है होबीस बता अपनी मुझे ना घाना बनाने का बहुत शौक है लेकिन ठीक से बनाना नहीं आता सिलाई बनाई आती है? जी मैंना चल कर दिखाओ हे? हाँ, और नहीं तो क्या तुझे नहीं पृता आजकल सारी मारी ना चलवाकर देखती है वो शरत की माने तुझे नहीं चलवाया था नैना, बेटा, चल कर दिखाओ बस बस चीकता कुम जो हाँ हाँ हाँ, करें दिखाओ तो इसे दाद दिखाओ कर नहीं आ सकती सामने देरे होने वाली सास होगी जोनी लीव नहीं यहाँ करके है ऐसे आस हाँ हाँ, बेटा ओ सुभा कितने बज़ूट जाती हूँ इतने सारे सवाल पूचेंगे को मुझसे, वहां ही तो क्या बिल्कुर? बगवाण जी प्लीज, आपने अच तक हर एक्जाम में मेरा साथ दिया है, इसमें भी पास करा तीचे, प्लीज, प्लीज, प्लीज बगवाण जी, नेना में चुखाया है कि आप हर मुश्किल में साथ दियते हैं, तो क्या आप मेरी इस मुश्किल में मेरा साथ देंगे? कुछ ऐसा चमतकार कर दो ना, कि मम्मी को नेना बहुत पसंदा चाहें, प्लीज? बेला, कैसे लग ना हूँ मैं? प्लाइजी, एकदम हमिताब लग रहें आप, और मैं? तो यह देखा? अच्छा, प्रीती के बापने यह सब छोड़ी, यह ठीक करने में मेरे मदद करी ही ना? हाँ प्रीती, तू बात कर, मैं पागले क्या? तू बोल प्रीती, क्या प्रीती? तुझे मिलने जाना है ना प्रीसास से, तो पॉना भी तू ही बना अफान चूटना वुलाइक, कितनी त्यारी लग रही ना दोनों हाँ अब भई, अब जल्दी से दोनों के हाथ पीले हो जाए ताकि दोनों बच्ची आगले साल अपने अपने ससुराल में दिये जलाएं अब चाचा जी वो में और प्रीती थोड़ी तेर के लिए कामया के घर होएं पटाके जलाने के लिए जल्दी वापस आजाएंगे ओ पई, दमाग खराब हो गया अरे दिवाले के दिन भी घर से बाहर गूमती बेरोगी नहीं नहीं ताई जी हम बस आना जाना करेंगे वैसे भी हमारे गर पटाके का आते हैं यह तो अच्छी बात है नहीं बेखा देखो पटाके जलाना मतलब पैसों को जलाना होता है बस बस कहीं जाने की जरूरती चुपटा आप गर में बैठी रो एइपोर्ट चलोगी मेरे साथ एपोर्ट? अरे दिवाले की जिन अगर एइपोर्ट नहीं देखा तो क्या देखा? लाइट्स, दिये, रांगोरी, डेकोरेशन इस ब्यूटिफुल और सिराश्ट एक बहुत खास महमान भी होगी वहाँ अनुरादा पोडवार ओ बई यह यह कौन है? अरे भगवान जूट न बुले भावी जी यह तुमेरी मन पसंद गाईका है अनुरादा पोडवार उनका गाना है न वोग बहुत प्यारे करते हैं तुमको सनम कमाल लेज़ गो नहीं हम नहीं जा सकते वो ताई जी नहीं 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 है बहुत प्लीज जाने दीचे ना भावी जाने दीचे ना को एयरपोर्ट देखने का मौका मिल रहा है हां बस एक छोटी सी प्रॉब्लम है आज ओफिस से कार नहीं आई पर इस ओके ऑटो दिन्दाबाद जुई वेटे मैं क्या कहती हूं तु भाई साब की कार ले जा हां क्यों मेरी कार क्यों हां अरे दिये जलाओ मुंबती जलाओ ल जान बूच के छेड़ी गई है ताकि मुझे सबके सामने शर्मिंदा होना पड़े ताकि मुझे याद आ जाए कि इसकी वज़े से मैंने अपनी कार बेज दी थी अब फिर भी इसका चैन नहीं हुआ अब तुम जखमों पे नमक शिलकने की आदब तो किसी और की है हां ओ बई ये अच्छा है किसी और का चीका मेरे सर्क में फोड़ दिया आपकेश राकेश आज की दिन थोड़ा कम फूटो बार फूट रहना फटा के अबी जी पैसक कोई करवाट नहीं आज दिवाली है सभ पले भी आच करे आई संट मुमिठे की जाओ मारी जिए प्रत पैद तो रोकना अब तुम आराम से अपनी काम्या के घर जा सकती हो थैंक्यू जूई थैंक्यू सो मच अरे रे तुम कहां चली मैं काम्या के घर अरे मैंने अभी तो बताया हम दुनों का एइपोर्ट अलग है हम असली एइपोर्ट जा रहे हैं अनुरादापोर्वाल को देखने और नैना जारी है अपने मिस्टर स्पेशल को देखने मैडम प्यार और खुश्बू चुपाए नहीं चुपते तुमें क्या लगा? तुम मुझे नहीं बताओगी तुम मुझे पता नहीं चलेगा थैंक्यू जूई अच्छा मेरी होने वाले जीजाजी का नाम तो बता दो समीर वाव, नाइस नेम अरे खुद भी बहुत अच्छे हैं जीजाजी तुम सल्मान खान की पर लगते हैं जीली? मुझे भी मिलवाना कभी अच्छा अप जल्दी जाओ अरे हाँ, एक घंटे में हम यही मिलेंगे चलो कुमाल जिप साप जूम सुन, जैसे सिखाया था ना बिल्कुल ऐसे ही करना अपने होने वाले सास से मिलने जा रही है आज रिष्टा पक्का हो जाना चाहिए चल हाँ, रोहन बिटा अगली बार मैं तुम सब को अपने साथ हमतबाद लेकर आऊँ प्रॉमिस हाँ कल सुबर नौ बजे की वापसे की फ्लाइट ने मेरे ओफ मैं तुम भूली गई तुम्हें यहां से बादाम पेडा चाहिए था ना कोई बात नहीं मिठाई की दुकाने न घर के बहुत पास है मैं खुझ जाकर लेकर आऊँगी अपने रोहन बेटे के लिए अब रखो, बाई पांच बज रहे नैना के आने में अभी भी थोड़ा वक्त है तब तब मैं मिठाई लेकर आजाऊँगी आज दिबावली के शुव अफसर पर रिष्टों की गीत माला में अब सुनिए मा बेटे के रिष्टे के नए चहरे को दर्शाता ये गाना पुझ ना मुझ जल्दी चलो ना आंटी जी हैगा आंटी जी, ममी जी, घर पे और का घर पर? तुब भागनों गयो क्या? तुमारे गर पूनम बाभी, मामजी, मामी जी साब होंगे पूझ देखते में जान लेंगे की तो भई है महंदी हाली, कमो नेना, घर में कोई भी नहीं है मामजी, मामी जी, बही है बाभी साब गये शॉपिंग करने दिवाली के लिए अब मैं भी आई कहां जा रही हो? मिठाई लेने, वो तुमारी मम्मी को पहली बार मिल रही हूँ न? और अज दिवाली भी है, खालिया जाना अच्छा नहीं लगता और वैसे भी, मीठे से शुरुवात करेंगे तो आके सब मीठा मीठा होगा अच्छा? मीठा मीठा? करम-करम थपड़ खान है अच्छा तुम मुझे ये बताओ, कि आंटी जी को पसंद क्या है गुलाब जामून रजगुल ले या फिर ने ना इस सब की कुछ जरूवत मी है, सच्छी वह सास मेरी है या तुम्हारी? आँ.. तुम्हारी तो फिर चुप रहो, और चलो अंकल, खानवी कैसे दिया है? जी सत्ता रूपे किलो चात्रजी ने दिवाली के दिया हैं पचास रूपे और मेरे पास हैं 40 रूपे 90 एक किलो खान भी दे दिजिए और 20 रूपे का गेवर भी अच्छे से पैक करना और वो चमकीला वाला कागस लगा देना ठीक है? ले लो ले लो ले लो तेल है जबर्दस्त बॉड़ी बनेगी एकदम मस्त एक मिना लगाओगे सलमान खान बन जाओगे ले लो ले 말고 भीया सुनो ना इतना वाम जा सलमान खान जैसरे दिखते भी हो तेल में है दम और दम भी कम सिर्फ तीन deeply वैसे तो मैं ये wird 400 रूपय में बेजता आध लेकिन आप सलमान खान जैसेacas यसे आपको तीन से रुपे में दे दूँगा लेलो लेलो सोचो मत ठीके ठीके दे दो समीर एक मिनिट भाया इस तेल से एकदम सलमान खान जैसी बाड़ी बन जाती है बिल्कुल दीदी सबने है आज माया इसलिए मेरा तेल पूरी इंडिया पे अचाया अकर ऐसा है तो आपने खुद क्यों नहीं लगाया मतलब मुझे तो लगता है कि आपको ये तिल लगाने की सबसे ज़ादा जरूरत है पहुत किसी और को बनाईएगा चलिए जाएए यहां से तुम्हे ना मसल की नहीं अकल की जरूरत है ऐसे किसी की बातों में आजाते हो अगर तुम्हें बॉडी चाहिए तो एक्सेसाइज करो ना छोरी छोरे से ज्यादा समझदार है चले एक मिट मेरी से आओना अब भया जी इनके लिए अच्छी चूटे दिखाओ ना प्लीस समीर लेकिन अब श्ष्ष्ट ये दिवाली गिफ्ट है मेरी तरफ से आरे यार क्या हुआ तुम्हारी मम्मी से मिलने के चकर में मैं तुम्हारे लिए दिवाली किफ्ट ले नहीं भूल गई वैसे, भूल तो मैं भी गया था, उते ये चुड़ियां दिखी, तो याद आ गया ये ने जी, ये नहीं भी जाए महभूब मेरा, महभूब मेरा मेरे खाबों की तब विश्ह मेरा महभूब जानी खाहिश मेरा महभूब सरघोश्या चुपके करे दस तक सिते दिल पे मेरा महबू मेरे खाबों की तपिश है मेरा महबू मेरी अंजानी खाहिश है मेरा महबू बहुत चंदर मम्मी देखी की तो एक दम से पसंद कर लिए चोड़िया तुमे जी चाहता है उम्र भर के लिए तुझ में ही बस जाओ सिर रखके मैं तेरे सीने पे धड़कनों को सुनता जाओ ना ख्वाहिश हो बाकी बाकी साथी तु है बाकी बाकी ना ख्वाहिश हो बाकी बाकी साथी तु है बाखी बाखी हुर है तु किस जननत की ये बता दे मुझे हा बता दे आओ बैठो आओ बैठो नमस्ते एपी दिवाली थैंक यू लेकिन इसकी क्या ज़र होती अहां मैंने भी मैंने भी मम्मी यह काता इसको की इस तब क्या ज़र होती तो कैने लगी की पहली बार जारे मम्मी आओ, बैठो विडियो